दोस्तों, रशिया और यूक्रेन युद्ध को देखते हुए आज भारत ने एक ऐसा फैसला ले लिया है जिसकी वजह से हम कम कीमतों पर दुश्मन देश को भारी नुकसान पहुंचा सकेंगे। ये बात तो आप सभी जानते ही हो कि रशिया ने अपनी सबसे एडवांस मिसाइलों को यूक्रेन के ऊपर दागा है, चाहे उसमें रशिया की इस्कैंडर मिसाइल हो या फिर रशिया की पी एट हंड्रेड ओनिक्स मिसाइल हो, लेकिन इन मिसाइलों को दागने का रशिया को कोई बड़ा फायदा नहीं हुआ है, बल्कि रशिया को ज्यादा नुकसान ही हुआ है, क्योंकि रशिया को एक-एक मिसाइल की कीमत 10 से 12 करोड़ रुपए पड़ी है। और अब आप खुद ही सोचकर देख सकते हैं कि अब तक रशिया ने यूक्रेन के अंदर लाखों की संख्या में मिसाइलों को दाग दिया है, जिसके कारण आज रशिया की हालत ऐसी हो चुकी है कि रशिया का दिवाला निकल चुका है। आगे चलकर भारत के साथ ऐसा ना हो, इसी बात को देखते हुए अब डीआरडीओ ऐसी क्रूज मिसाइलों को बनाने में लगा हुआ है जो पावर के मामले में नॉर्मल मिसाइल के बराबर होंगी, लेकिन ये मिसाइलें कीमतों के मामले में बिल्कुल आधी होंगी। और डीआरडीओ की तरफ से ये प्लान किया जा रहा है कि हम इन कम कीमतों वाली क्रूज मिसाइल को भारी संख्या में बनाकर अपनी वायुसेना को देंगे, जिनका इस्तेमाल भविष्य में हमारे हेलीकॉप्टर और फाइटर जेट करने वाले हैं। और जो डीआरडीओ की तरफ से ये मिसाइलें बनाने का फैसला लिया गया है, इन मिसाइलों की रेंज कम से कम 150 किलोमीटर होगी, जिससे ये बात साफ हो जाती है कि अब हम कम कीमतों पर दुश्मन देश को भारी नुकसान पहुंचा सकेंगे। और इन मिसाइलों को 100 यानी कि स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन के बेसिस पर बनाया जाएगा। इन मिसाइलों के अंदर छोटा टर्बोजेट इंजन लगा होगा और बूस्टर के तौर पर इन मिसाइलों में रॉकेट बूस्टर लगा होगा। इन मिसाइलों को डीआरडीओ स्पेशली दुश्मन देशों के बंकर और आर्मर्ड व्हीकल को तबाह करने के लिए बना रहा है। और ये डीआरडीओ का एक बिल्कुल ही नया प्रोग्राम होने वाला है। साथ में एक अपडेट इकोनॉमिक एक्सप्लोजिव लिमिटेड को लेकर भी आया है। आज इकोनॉमिक एक्सप्लोजिव लिमिटेड के वाइस प्रेसिडेंट की तरफ से एक बयान में बताया गया है कि हमने कटिंग एज 125 किलोग्राम के फ्रैगमेंटेशन बॉम्ब को बनाकर तैयार कर लिया है और जल्द ही इस बॉम्ब को इकोनॉमिक एक्सप्लोजिव लिमिटेड हमारी वायुसेना को देने वाली है। और इस बॉम्ब को स्पेशली दुश्मन देशों के रेडार, कम्युनिकेशन टावर, बंकर को तबाह करने के लिए बनाया गया है। साथ में इकोनॉमिक एक्सप्लोजिव लिमिटेड का यह भी कहना है कि इस बॉम्ब का इस्तेमाल हम अपने आने वाले फाइटर जेट में भी काफी आरामी आसानी से कर सकेंगे और इस बॉम्ब की शेल्फ लाइफ 30 सालों तक की होने वाली है। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि क्या डीआरडीओ ने सस्ती मिसाइलों को बनाने का फैसला सही लिया, हाँ या फिर ना। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.